हेलो बच्चों, हमारे यूट्यूब चैनल ARASTU EDUCATION में आपका फिर से स्वागत है। आज हम कक्षा छठवीं के बच्चों के लिए वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 खंड ब से विज्ञान विषय का प्रोजेक्ट कार्य लेकर आए हैं। इसके पहले भी हम हमारे चैनल पर सभी विषयों के प्रोजेक्ट कार्य के वीडियो अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए हम बिना देर किए शुरू कर लेते हैं। यहाँ विद्यार्थी के लिए निर्देश दिए हुए हैं। यहाँ विद्यार्थी का नाम लिखना है, आप अपना नाम लिख लें। यहाँ अपने पिता का नाम लिख लें, यहाँ अपनी शाला का नाम लिख लें और यहाँ अपनी कक्षा छठवीं लिख लें। यह प्रोजेक्ट कार्य चालीस अंक का है और इसमें प्रश्नों की संख्या दो है। यहाँ महत्वपूर्ण निर्देश दिए हुए हैं, इन्हें आप ध्यानपूर्वक पढ़ लें। चलिए हम यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करते हैं। निर्देश दिया है, प्रश्न को पढ़कर निर्देशानुसार उत्तर लिखिए। इसका प्रश्न क्रमांक एक है, भोजन पर प्रोजेक्ट कार्य अपने माता-पिता अभिभावकों के सहयोग से पूर्ण कीजिए। इसका प्रश्न एक है, भोजन से हमें कौन-कौन से पोषक तत्व प्राप्त होते हैं? इसके उत्तर में लिखिए, भोजन में मुख्य पोषक तत्व हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण। इसके अलावा हमारे भोजन में आहारी रेशे, जिन्हें रुक्षांश कहते हैं, और जल भी शामिल है। इस प्रकार इसका उत्तर लिख लें। दूसरा प्रश्न है, पौधों से प्राप्त होने वाले खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए। इसका उत्तर लिखें, पेड़ पौधों से हमें कई तरह की खाद्य सामग्रियां मिलती हैं, जैसे कि चावल, दाल, सब्जियां, फल आदि। गेहूं जिससे आटा तैयार होता है तथा आटे से रोटियां बनाई जाती हैं, हमें गेहूं के पौधों से प्राप्त होता है। धान के पौधों से हमें चावल प्राप्त होता है। इन उत्तरों को आप वीडियो को पॉज करके लिखते चलें। तीसरा है, पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोगों के नाम सारणी में लिखिए। यहाँ सारणी बनी हुई है, एक तरफ पोषक तत्व दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उनसे होने वाले रोग लिखना है। तो पहले नंबर पर लिखिए विटामिन ए। विटामिन ए से की कमी से होने वाले रोग हैं रतौंधी। दूसरे नंबर पर विटामिन बी। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है बेरी बेरी। तीसरे नंबर पर विटामिन सी है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। चौथे नंबर पर है विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स यानी कि सूखा रोग होता है जो बच्चों में हो जाता है। पांचवें नंबर पर विटामिन ई की कमी से ब्रेन हेमरेज या हार्ट अटैक हो जाता है।
छठवें नंबर पर है आयोडीन। आयोडीन की कमी से मनुष्य में घेंघा रोग हो जाता है। इस प्रकार ये सारणी यहाँ कंप्लीट कर लीजिए। चलिए चौथे नंबर का प्रश्न देखेंगे। फास्ट फूड और जंक फूड खाने से हमें क्या नुकसान होता है? इसका उत्तर लिखें। फास्ट फूड और जंक फूड के लगातार सेवन से अतिरिक्त वसा, कार्बोहाइड्रेट और चीनी का सेवन बढ़ जाता है, जिससे मोटापा और हृदय रोगों का खतरा बढ़ जा, बढ़ सकता है। परिणाम स्वरूप मोटापा धमनियों का रुकना शुरू कर सकता है, जिसकी वजह से दिल या हार्ट से संबंधित बीमारियां हो जाती हैं। अत्यधिक मात्रा में जंक फूड खाने से व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार भी हो सकता है। इस प्रकार इसका उत्तर लिख लें। पांचवा प्रश्न देखिए, अंकुरित अनाज, रेशेदार फलों, सब्जियों एवं सलाद को प्रतिदिन के खाने में शामिल करने से होने वाले लाभ को लिखिए। इसका उत्तर लिखें। अंकुरित अनाज में कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। यह एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए, बी, सी व ई से भरपूर होता है। एंटीऑक्सीडेंट की वजह से शरीर की रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता बेहतर होती है। भोजन को पचाने में रेशेदार तत्वों का भी विशेष महत्व है। अपने आहार में रेशेदार व रसीले फलों को शामिल करने से लाभ मिलता है। अपने आहार में सलाद को शामिल करने पर शरीर पर जमा अनावश्यक वजन घटाने में, पाचन तंत्र को बेहतर रखने और इम्यून इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में सलाद बेहद बेहद फायदेमंद माना जाता है। अगला छठा प्रश्न देखिए, भोज्य पदार्थों के अवयवों के कार्यों के आधार पर प्रेक्षण सारणी को पूर्ण कीजिए। यहाँ सारणी बनी हुई है। एक तरफ भोज भोजन के पोषक तत्वों के कार्य, दूसरे कॉलम पर किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है और तीसरे कॉलम पर लिखा है स्रोत या किस भोज्य पदार्थ में पोषक तत्व पाया जाता है। तो पहले कॉलम पर देखिए, अधिक ऊर्जा प्रदाय करने वाला पोषक तत्व है कार्बोहाइड्रेट तथा वसा। कार्बोहाइड्रेट तथा वसा से हमें अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है और ये किस भोज्य पदार्थ में पाया जाता है तो यहाँ लिखें आलू, चावल, दाल, काजू, बादाम, मूंगफली आदि में कार्बोहाइड्रेट तथा वसा पाया जाता है।
अब देखिए, शरीर को निरोगी बनाए रखने वाला पोषक तत्व है विटामिन। यहाँ विटामिन लिख लें। विटामिन किन किन पदार्थों में पाया जाता है? तो गाजर में, कद्दू, पपीता और नींबू में और आदि फलों में भी पाया जाता है विटामिन। अगला है अस्थि एवं दांतों का निर्माण करने वाला पोषक तत्व है विटामिन के। विटामिन के दूध, दही, पनीर, पालक, ब्रोकली आदि में पाया जाता है। अगला है शरीर की वृद्धि में आवश्यक पोषक तत्व है प्रोटीन तथा खनिज लवण। प्रोटीन तथा खनिज लवण दूध, दूध के उत्पाद, अंडे, हरी पत्तेदार सब्जियों इत्यादि में पाया जाता है। इस प्रकार ये सारणी यहाँ कंप्लीट कर लें। अगला देखेंगे, अपने घर से विभिन्न अनाजों के कुछ दाने मटर, मक्का, चना, गेहूं व सेम के लेकर को लेकर उन्हें मिट्टी के अंदर रखकर उसमें नियमित पानी डालिए व बीजों के अंकुरण का अवलोकन कर सारणी को पूर्ण कीजिए। बच्चों, हमें मटर, मक्का, चना और गेहूं, सेम के बीजों को लेकर उन्हें मिट्टी के अंदर दबाना है और हमें देखना है कि उन बीजों में कितने दिनों में अंकुरण आता है। तो हमने ये परीक्षण करके देखा है और उसी के आधार पर ये सारणी तैयार किया है। तो पहले नंबर पर है मटर। मटर के अंकुरण में लगने वाला समय है चार से पाँच दिन। दूसरे नंबर पर है मक्का। मक्का को अंकुरित होने में छः से आठ दिन का समय लगता है। तीसरे नंबर पर है चना। चना को भी अंकुरित होने में चार से पाँच दिन का समय लगता है। चौथे नंबर पर है गेहूं। गेहूं को अंकुरित होने में छः से आठ दिन का समय लगता है। पांचवें नंबर पर है सेम। सेम को अंकुरित होने में चार से छः दिन का समय लगता है। आप भी इसी प्रकार से ये सारणी में लिख लें। अब हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक दो। कृषि पर आधारित प्रोजेक्ट कार्य अपने माता-पिता या अभिभावकों के सहयोग से पूर्ण कीजिए। इसका पहला प्रश्न है, ग्रीष्म काल में कौन-कौन से अनाजों का उत्पादन होता है, उनके नाम लिखिए। इसका उत्तर है ग्रीष्मकालीन मूंगफली, मूंग, उड़द, ये अनाज ग्रीष्मकाल में उत्पादित किए जाते हैं। दूसरा प्रश्न है, इन फसलों के उत्पादन हेतु भूमि की जुताई के लिए किन-किन संयंत्रों का उपयोग किया जाता है, नाम लिखिए। तो इसके उत्तर में लिखिए, पहले नंबर पर मिट्टी पलट हल, दूसरा डिस्क हैरो, तीसरा डग फुट कल्टीवेटर और चौथा है रोटावेटर। इन यंत्रों के उपयोग से हम भूमि की जुताई कर सकते हैं।
तीसरा प्रश्न है, अच्छे बीजों का चयन किस प्रकार किया जाता है? इसका उत्तर लिखें। अच्छे बीजों का चयन उनके उच्च अनुवांशिक शुद्धता के आधार पर किया जाता है। सबसे पहले बीज को प्रमाणित दुकानों से खरीदना चाहिए। दूसरा, उच्च अंकुरण वाले बीजों को ही लें, चाहे वो थोड़े महंगे ही क्यों ना हो। बीज कटा हुआ नहीं होना चाहिए, कीटों से मुक्त होना चाहिए, जो भी ले वह रोग मुक्त होना चाहिए। इस प्रकार हम अच्छे बीजों का चयन कर सकते हैं। अगला चौथा प्रश्न है, फसलों की सिंचाई हेतु किन किन जल स्रोतों एवं संयंत्रों का उपयोग किया जाता है? नाम लिखिए, इसका उत्तर लिखें। फसलों की सिंचाई के लिए नदियों, नहरों, कुओं, तालाबों आदि जल स्रोतों तथा ट्यूबवेल, बोरवेल, स्प्रिंकलर आदि संयंत्रों का उपयोग किया जाता है। पांचवें नंबर का प्रश्न देखें, फसल उत्पादन हेतु किन किन उर्वरकों का उपयोग किया जाता है? नाम लिखिए, इसका उत्तर लिखें। फसल उत्पादन हेतु निम्न उर्वरकों का उपयोग किया जाता है। पहला नाइट्रोजन, दूसरा फास्फोरस, तीसरा पोटास। इसे हम एन पी के के नाम से भी जान जानते हैं। एन यानी नाइट्रोजन, पी फास्फोरस और के पोटास। इस प्रकार उत्तर लिख लें। पांचवा प्रश्न है, सॉरी छठा प्रश्न है, फसलों को कीट पतंगों से बचाव हेतु किन किन कीटनाशकों का उपयोग किया जाता है? इसका उत्तर लिखें। जैविक एजेंट तथा जैविक पेस्टिसाइड कीटनाशकों को फसलों को कीट पतंगों से बचाव में सहयोग करते हैं। जैविक एजेंट जैविक एजेंट तथा जैविक पेस्टिसाइड जीवों तथा कीटों, फफूंदों, जीवाणुओं एवं वनस्पतियों पर आधारित उत्पाद हैं जो फसलों, सब्जियों एवं फलों को कीटों एवं व्याधियों से सुरक्षित कर उत्पादन बढ़ाने में सहयोग करते हैं। इस प्रकार ये उत्तर यहाँ लिख लें। अगला प्रश्न है, फसलों की कटाई हेतु किन किन संयंत्रों का उपयोग किया जाता है? नाम लिखिए, इसके उत्तर में लिखें। फसल कटाई में प्रयोग होने वाले कृषि यंत्र हैं। पहला दांतेदार हंसिया, दूसरा रीपर, तीसरा कंबाइन हार्वेस्टर। इन संयंत्रों का उपयोग फसलों की कटाई में किया जाता है।
अगला प्रश्न है, फसलों का सुरक्षित भंडारण किस प्रकार किया जाता है? इसका उत्तर है, अनाज को रखने के लिए गोदाम की सफाई कर दीमक और पुराने अवशेष आदि को बाहर निकालकर जलाकर नष्ट कर दें। दीवारों, फर्श एवं जमीन आदि में यदि दरार हो तो उन्हें सीमेंट ईंट से बंद कर दें। बीज कंटेनर को मेथाल मेलाथियान 50 ईसी दवा से अच्छी तरह साफ करें। भंडारण में चबूतरा जमीन से दो या ढाई फीट की ऊंचा और दीवारों से डेढ़ से दो फीट दूरी चारों ओर छोड़कर बनाई जाती है। इस प्रकार हम फसलों का सुरक्षित भंडारण कर सकते हैं। यहाँ पर आपका ये विज्ञान का प्रोजेक्ट कार्य कंप्लीट होता है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हमारे चैनल पर सभी विषय के प्रोजेक्ट कार्य की वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू.